देखो महाराज, एक बात ध्यान रखो, मैंने कई बार आप लोगों को पढ़ाया है कि आप तैयारी कर रहे हो ठीक है, लेकिन सभी को धर्म का स्वरूप पता होना चाहिए। मैंने शुरू में ही बताया था आप लोगों को, सुन लो 2-3 मिनट की क्लास और है। देखो मैंने बताया था कि वेदों में लिखा है धर्मेचर, अर्थात धर्म करो, धर्मेण सुखमासीत, धर्म से सुख होता है। धर्मान प्रत्यय यानी कि धर्म में प्रमाद या असावधानी नहीं रखना चाहिए। देखो अगर धर्म शब्द को हम परिभाषित करें तो ध्वज धारणे, यानी कि ये जो धातु है महाराज ध्वज, इसमें मन प्रत्यय लगाने से इस पूर्ण हो जाती है। देखो जिसका अर्थ होता है धारण करना या फिर पोषण करना। कहने का तात्पर्य है कि इसको तीन प्रकार से शास्त्रों में परिभाषित किया गया है। ध्यरते लोका अनेनति धर्मा, जिससे लोक धारण किया जाए वह धर्म है। धरती धारती बा लोकमति धर्मा, जो लोक को धारण करे वह धर्म है। धरते या सा धर्मा, जो दूसरों से धारण किया जाए महाराज वो भी धर्म है। देखो महाभारत में व्यास जी कहते हैं महाराज कि धारणार्थ धर्म इत्यादि धर्मो धारती प्रजा, यानी कि धारण करने के कारण से धर्म कहते हैं। अच्छा, धर्म ही प्रजा को धारण करता है। देखो महाराज अब तो स्पष्ट हो गया होगा कि प्रजा और मनुष्य समाज धर्म पर आधारित है। बिना धर्म के महाराज जीवन शैली, आपकी संस्कृति, आपका साहस, आपके जीवन के प्रति आपका जो बसंत है महाराज, धर्म के बिना वो सब विहीन हो जाता है, हीन हो जाता है महाराज, सब रौनक खत्म हो जाती है। धर्म ही मनुष्य का मूल तत्व है, ये हमें समझना चाहिए। धर्म के नष्ट हो जाने पर मनुष्य मनुष्य नहीं रह सकता महाराज, ध्यान रखना। अगर आज की भाषा में कहें तो धर्म के स्वरूप विवेचन में हमें हमेशा विशेष तत्वों का ध्यान रखना चाहिए। ध्यान रखना, अगर ये तत्व धर्म का नष्ट हो गया तो मनुष्य मनुष्य नहीं रहता है, फिर वो महाराज पशु हो जाता है। इसे समझ में आ गया होगा महाराज कि धर्म कितना आवश्यक है। देखो संसार में बहुत सारे धर्म है महाराज, बहुत सारे पंथ हैं, बहुत संप्रदाय हैं, सबकी अपनी अपनी शोभा है, सबके अपने अपने तरीके हैं। कई धर्म को कैसे देखते हैं तो कई कैसे देखते हैं। अच्छा, नास्तिक में और आप में क्या अंतर है? जो नास्तिक है महाराज वो यही सोचते हैं ये सब पाखंड है, लेकिन उसको उसके पीछे का विज्ञान नहीं पता। और जिस दिन उसको उसके सिद्धांत पर चल जाएंगे महाराज, वो भी महाराज भक्त हो जाएगा बहुत बड़ा। लेकिन समस्या ये है कि इतने संपर्क में वो आ नहीं पाता, वो दूर से ही गाली देता है धर्म को। जिस दिन धर्म के लपेटे में आ गया महाराज, वो ही झींका बजाएगा और राम का कीर्तन करेगा। लेकिन समस्या ये है कि वो लपेटे में, अच्छा इसको लपेटे में लेते कौन है? तो इनको लपेटे में लेते हैं बागेश्वर धाम जैसे महाराज, ऐसे लोगों को। आपने देखा होगा जो नास्तिक थे वो भी आस्तिक हो गए आज।
थोड़ा सा चमत्कार दिखाया उन्होंने, थोड़ा सा बस उन्होंने दिखा दिया कि कहीं से भी भीड़ से उठा लेते हैं पकड़ के, आजा भैया राकेश आजा, अच्छा राम सिंह आप भी आ जाओ। अब वो बिना पूछे इतनी भीड़ में बिना जाने नाम कह के पुकार रहे हैं, स्वतः पिताजी का नाम लेके पुकार रहे हैं। आप बताओ क्या है ये? तो ये तो एक छोटा सा शॉर्ट है महाराज, हल्का सा ट्रेलर, कोई दम नहीं है इसमें। लेकिन इससे भी बड़े बड़े ट्रेलर हमारे संतों के रहे हैं। बस अंतर ये रहा कि उस समय महाराज सोशल मीडिया नहीं थी तो उनका पता नहीं चल पाता था, वो लुप्त हो गए, उनके साथ ही वो ज्ञान चला गया, वो सिद्धियाँ चली गई। ना तो ऐसे उनको भक्त मिले, दास मिले कि वो उनको ट्रांसफ़र कर देते, उतना योग्य ही नहीं थे, क्योंकि इसके लिए योग्यता बहुत चाहिए महाराज। जरूरी नहीं है कि सुभाष चंद्र बोस का पुत्र सुभाष चंद्र बोस जैसा ही कार्य करे, नहीं, हो सकता है वो बहुत बड़ा डरपोक भी हो। महाराणा प्रताप के पिताजी उदय सिंह थे, उन्होंने 25 से 30 साल तक राज्य किया, बड़ा नुकसान हुआ देश का, राष्ट्र का, साम्राज्य का। और उन्हीं के पुत्र के महाराणा प्रताप, जिन्होंने हिला के रख दी पूरी पृथ्वी को, बताओ हिला के रख दिया महाराज। तो पिता इतने भयभीत से, पिता इतने दयालु टाइप के, पिता ने व्यापक सोच नहीं थी यार छोड़ो हमारा राज चल रहा है ठीक है। मुगलों का आक्रमण भी झेलते रहे, कभी उन पर अटैक नहीं किया, बस बचते रहे। लेकिन महाराणा प्रताप एक ऐसे थे, कुछ ना होते हुए भी, ना उनके पास सेना, ना राज, ना खाना, तब भी साहस और स्वाभिमान ऐसा कि एक पग पीछे वो रखने को तैयार नहीं। बताइए महाराज, उन्हीं के पुत्र थे। तो इसलिए कहते हैं कि राजा हो या घर का जो नेतृत्व करता हो, उसको हमेशा साहसी होना चाहिए महाराज। 50 साल का जो नुकसान हुआ है बीच में महाराणा प्रताप के जन्म के पहले का, वो हमको आज तक भुगतना पड़ रहा है, ध्यान रखना। अगर उदय सिंह बहुत मजबूत होते, महाराणा प्रताप की तरह होते, या फिर महाराणा प्रताप उदय सिंह की जगह पैदा हो जाते, तो महाराज मुझे नहीं लगता कि इन मुगलों का साम्राज्य भारत में हो पाता, कभी कभी नहीं हो पाता। ठीक है। अब अच्छा, उदय सिंह के पिता देखो, उदय सिंह के पिता कौन थे महाराज? राणा सांगा। कितने खतरनाक थे, हैं? 80 घाव थे तन में, तब भी व्यथा नहीं थी मन में। उनको नागाभिषेक कहते हैं महाराज। कहने का तात्पर्य है कि वो ऐसे युद्ध के शौकीन थे कि मरते मरते उनको जहर दे दिया गया था। उनके सरदारों ने सोचा कि ये तो हमको भी मरवा देगा। बूढ़े हो गए महाराज, 80-85 साल की उम्र हो गई, एक आँख, एक हाथ, शरीर में 80 घाव, लेकिन फिर भी बोल रहे हैं चलो लड़ेंगे हम लोग। तो सरदारों ने सोचा कि ये तो हम सबको मरवा देगा, तो मान तो उनको जहर दे दिया गया था, ऐसा माना जाता है, ऐसे कहीं जाते। इतने बड़े योद्धा थे महाराज, बड़े शौकीन थे युद्ध के, वो कभी युद्ध नहीं हारे। तो उनके नाती पोते थे, पोते मान लो उनके महाराणा प्रताप। तो दादाजी का उनके अंदर अंश था, लेकिन पुत्र ऐसा होगा किसी ने कुछ भी नहीं किया, ना कोई युद्ध जीता, ना कभी कोई युद्ध हारा, बस अपना बचा के रखा उन्होंने बस। और आखिर और उन देखो, ये भी देखो कि उदय सिंह की रक्षा कैसे हुई, धाई माँ की जो कुर्बानी थी महाराज, उन्होंने अपने पुत्र को लटा दिया था लेकिन उनको बचा लिया था। तो कहने का तात्पर्य सब समय पर निश्चित होता है महाराज, सब कुछ समय पर निश्चित होता है। इसलिए कहने से देखो प्रत्येक हर स्वामी विवेकानंद जी के भी परिवार में और भी लोग होंगे, सुभाष चंद्र बोस के भी परिवार में होंगे, भगत सिंह के परिवार में होंगे, तो उन्हें लोग क्यों नहीं जानते बताइए? उनके पुत्रों को नहीं जानते यार, उन्हें छोड़ो, उनको ही क्यों जानते? क्योंकि वो विशेष थे महाराज। ऐसी देखो, अब देखो किसी खास महापुरुष को जन्म लेने के लिए कोई ना कोई माध्यम तो चाहिए महाराज। होंगे तो वो गर्भ से ही पैदा, सीधा आसमान से टपकेंगे नहीं ज़मीन पे, बस वो तो एक गर्भ तो एक माध्यम मान लो महाराज, परिवार एक माध्यम मान लो, उनका परिवार से कोई संबंध नहीं महाराज, क्योंकि वो राष्ट्र के लड़ते हैं। भगत सिंह थे वो राष्ट्र के लड़े महाराज, अपने पुत्र के लिए लड़े अपनी ज़मीन के लिए, अपनी जाति के लिए। बताइए आज हम जाति बात पर लड़ते हैं, ब्राह्मण क्षत्रिय यादव गुर्जर, क्या है ये नौटंकी। जो संपूर्ण राष्ट्र की लड़ता है लोग उसी को तो याद करते हैं, उसी की मूर्ति घर में होती है। नहीं तो आप यार ठीक है ब्राह्मण हो लड़ते रहो, ब्राह्मण रख लेंगे मूर्ति बस, और जिसकी मूर्ति ब्राह्मणों रखी अन्य नहीं रखी तो वो अच्छा शासक नहीं कहलाता, अच्छा लीडर नहीं कहलाता। जिसकी मूर्ति सभी जाति के सभी धर्म के लोग रखते हैं, जैसे अब्दुल कलाम जी थे, सभी अपनी उनकी तस्वीर अपने घर में लगाते हैं, जो कि जाति से मुस्लिम थे वो थे। सुनो, गीता का बड़ा अच्छा नॉलेज था, बोले हमको शुरू में गीता पढ़ा दी हमारे पिताजी ने, तो बोले फिर हमारा आचरण ऐसा हो गया। तो गीता का ज्ञान उनको सार्थक लग गया महाराज जीवन में। बताइए, कभी कोई झिझक नहीं, कभी कोई शर्म नहीं कि हम मंदिर में बैठे हैं कि हम मस्जिद में बैठे हैं, दोनों जगह एक जैसा हाल, एक जैसी स्थिति, एक जैसा सरल स्वभाव, एक जैसे वचन, एक जैसे भाव, एक जैसी श्रद्धा। ठीक है महाराज, तो ये है, तो ये हमें थोड़ा समझना पड़ेगा इस चीज़ को। ठीक है, तो इतनी जो मैं सारी बातें मैं कर रहा हूँ महाराज आप लोगों से, ये आपके अंदर का जो अज्ञानता है और अंदर आपके जो शब्दों की कमी है, जो उपदेशात्मक चीज़ें आप नहीं बोल पाते, मुझे लगता है कि इससे आपके अंदर महाराज एक जिज्ञासा उत्पन्न होगी, बोलने की कला आएगी, साक्षात्कार का जो भय है वो दूर हो जाएगा। कि ज़्यादा सुनोगे ज़्यादा समझोगे तो शब्द भी अच्छे मिलेंगे आपको। ठीक है, तो धर्म को जैसे मैंने समझाया अभी, तो इसी प्रकार से हमको अगर अब वो आपसे साक्षात्कार में पूछ ले कि धर्म क्या है, बताइए, बताइए गीता के अनुसार धर्म क्या है, अच्छा वेदों के अनुसार धर्म क्या है ये बताइए हमको, चलो रामायण के अनुसार धर्म क्या है बताइए, अच्छा श्रीमद् भागवत पुराण के अनुसार धर्म क्या है। तो आपसे किसी भी शास्त्रों के अनुसार धर्म पूछ सकते हैं, तो सभी का अपने अपने अनुसार धर्म बताना है। रामचरितमानस के अनुसार धर्म क्या है तो बताओ महाराज क्या है, हैं? श्रद्धा बिना धर्म नहीं हुई, तुलसीदास जी कहते हैं क्यों महाराज, परहित सरस धर्म नहीं भाई, पर पीड़ा सम नहीं अदमाई, तुलसीदास जी कहते हैं। आवाज आ रही है महाराज? ठीक है, देखो मनु भगवान कहते हैं महाराज, धरती क्षमा दमो अस्तितम शौच इंद्रिय निग्रह धी विद्या सत्यम क्रोधो दशकम धर्म लक्षणम।
तो मनु भगवान ने 10 लक्षण धर्म के बताए कि अगर आप ये नहीं करोगे तो धर्मावलंबी कहलाओगे, अगर आप ये करोगे तो महाराज फिर आप धर्म के आचरण करने वाले या धर्मावलंबी नहीं कहलाओगे। अच्छा, क्या क्या? वो धरती, क्षमा, दम चोरी ना करना, अच्छा मन को पवित्र रखना, अपनी इंद्रियों को काबू में रखना, बुद्धि का तीव्र होना, विद्या का पवित्र होना, सत्य का मार्ग होना और क्रोध ना करना, यानी कि अहंकार को ना पालना और क्रोध करना। क्योंकि देखो क्रोध क्या है महाराज बताइए? क्रोध अहंकार का ही तो दूसरा रूप है। क्रोध कब आता है? जब हमको अहंकार होता है। आपको किसी ने गाली दी और आपको अहंकार था कि हम तो ब्राह्मण हैं, तो किसी ने हमें गाली दी, आपको अंदर क्रोध आ गया महाराज। तो जिसका अहंकार नष्ट होता है उसको कभी क्रोध नहीं आता। और क्रोध किस बात का महाराज? क्या हो आप, वही बात आ जाएगी महाराज फिर। दो कोड़ी की औकात नहीं है हमारी, ध्यान रखना है। एक हम लोग किसी को हाँक देते हैं, अरे आ जाओ हम भी खड़े हैं मैदान में, आइए, अरे दो व्यक्ति आएंगे उठा के ले जाएंगे महाराज, इतना पीटेंगे महाराज ज़िंदगी में कभी मुड़ के नहीं देखो। लेकिन हम हाँ अहंकार इतना कि हम 5000 व्यक्ति सामने खड़े हैं और हम चिल्ला रहे हैं आ जाओ आ जाओ, ये मूर्खतापूर्ण है महाराज। देखो अगर युद्ध भी करना तो उसकी रणनीति होती है, कूटनीति होती है, उसका एक स्थान होता है, समय निश्चित होता है और रणनीतिकारों से सलाह भी होती है। ऐसा थोड़ी कि उठा के पहुँच के लट आ जाओ और 10 लोगों ने धुन के रख दिया महाराज, इसको कहते हैं मूर्खता। ठीक है, तो युद्ध कब करना है, हिंसा कब करना है, उसको भी भगवान ने शास्त्रों में संचित वर्णन में दिया है। और युद्ध कभी नहीं करना है, हिंसा हमें कभी नहीं करना, ये भी भगवान ने बताया। लेकिन हमें क्यों करना है वो भी हमें बताया। तो जब शास्त्रों में सारे मार्ग बताए हैं हमें, सारे आदेश किए हैं, तो फिर हम अपने मन से क्यों, देखो आप हमारे दुखी जीवन में जब भी होते हो जब आप अपने मन से निर्णय लेते हो। अगर आप शास्त्रार्थ निर्णय लोगे तो कभी जीवन में दुखी नहीं होंगे आप। अगर आप सबको लगेगा ये पाप कर रहा है और शास्त्रों के अनुसार अगर आप पुण्य कर रहे हो, आपका अनिष्ट हो ही नहीं सकता। मैं बता रहा हूँ, दुनिया कुछ भी कहते रहे महाराज। आपने देखा जीवन में कई 70-70 साल तक जेल में रहते हैं, उनको बाकायदा निर्दोष साबित करके घर भेज दिया जाता है। क्या है ये? वही तो है। भगवान ने देखा, किसी ने नहीं देखा, तो कम से कम उसको स्वयं पर विश्वास था कि मैं गलत नहीं हूँ, तो कभी ना कभी जिसको न्याय तो मिला, मिला तो मिला, ठीक है, उसकी प्रारब्ध तो भुगतना पड़ा उसको, लेकिन न्याय मिला महाराज। ठीक है, तो आज की क्लास थी। अब आप लोग अपने प्रश्न लिख के लाया करो जिसको जो पूछना हो। ठीक है, तो ये अभी क्या है एक्चुअली हमारे धर्म वाचन चल रहे हैं श्रीमद् भागवत पुराण का, इसलिए अभी हम अन्य विषयों पर चर्चा ज़्यादा नहीं कर पा रहे हैं। जैसे ही ये पूर्ण होगा तो थोड़ी सी रामचंद्र थोड़ी सी उसकी हो रहेगी रामायण की थोड़ी सी प्रसंग, उसको करके फिर हम आज अपने हम मुख्य विषय पर जाएंगे साक्षात्कार पर। और इससे मुझे लगता है कि आपकी जो कमजोरी है, आपके अंदर जो ज्ञान के जो गड्ढे हैं वो भर जाएंगे महाराज। और जब आपके वो भर जाएंगे तभी तो आप ज्ञान महाराज दे पाओगे किसी दूसरे को। अगर मन खाली है तो आप क्या बोलोगे महाराज? जब मन भर जाएगा तभी तो कुछ बोल पाओगे। तो यही मान लो कि श्रीमद् भागवत पुराण के वाचन से हम अपना मन भर रहे हैं महाराज, है ना, पवित्र विचारों से, पवित्र आचरणों से, है ना, पवित्र ज्ञान से। ठीक है प्रभु, सबको राधे राधे।